हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको continuous statement के बारे में बताने जा रहा हूँ C language में यहाँ पर definition है continuous statement is menu used inside the loop तो यह inside the loop में use होता है जैसे यह while loop हो गिया, do while loop हो गिया while loop हो गिया और यहाँ पर control directly jumps to the beginning of the loop for the next iteration अगर यहाँ पर control continuous statement के पास जाता है तो control directly jumps वो jump करता है beginning of the loop for next iteration के लिए तो जलिए यहाँ पर हम code लिखते हैं तो यह दिखें यह code मैंने last video में बताया था goto statement के बारे में तो goto look के अब बताया था मैंने last video में यहाँ पर हम goto को हटा के सर्फ continue कर देते हैं और इस पाट को तो डिरीट कर देते हैं हम पहले क्या करते हैं यहाँ पर हम इसको continue को comment कर देते हैं और देखते हैं क्या output आता है तो यह देखें यहाँ पर 10 से 100 की बीच में output आ रहा है यहाँ पर 30 भी है output आ ठीक है अगर यहाँ पर हम क्या करते हैं continue को और comment कर जाते हैं जब और compiler continue के पास आएगा तो यह क्या करेगा यहाँ से यह jump हो जाएगा ठीक है jump होने के बाद यह फिर से iteration को repeat करेगा चलिए यहाँ पर देखें के पहली बार में 10 प्रिट हुआ बेस प्रिट हुआ अब जब यहाँ पर आई के बारे जब 30 हुआ 30 इकल टो 30 यहाँ पर अंदर है continue ठीक है continue होने के बाद और क्या हुआ कि यहाँ पर जो पार्ट था इस पार्ट को यह प्रिट नहीं करके यह डारेक्ट यहाँ पर आगे ठीक है यहाँ पर increase किया आई कर टीस प्लस दस चालिस यहाँ यहाँ चेक किया 40 less than 100 जोगी सही है तो यहाँ पर if 40 equal to 30 तब यह condition सही नहीं है तब यहाँ पर print किया तो जब यहाँ पर continuous statement के पास control आता है तो जब होता है यहाँ पर code में तो उसको क्या करता है skip करता है skipping the execution or declaration inside the look तो जब ही look के अंदर declaration है वो सब को यह पार्ट को वो क्या करता है skip कर देता है for the current current iteration current iteration करें तो यह simple सा है continuous statement condition अगर सही रहाँ तो क्या करता है यह जोई पार्ट है वो continue हो जाता है और यहां पर जोई statements है course है continuous statement के पास तो उस पार्ट को क्या करता है look में जो भी पार्ट है यहां पर कुछ भी लिखेंगे यहां पर i equal to यहां पर लिखते हैं यहां पर end a equal to 12 और यहां पर हम print कराने 12 %d और यह है a के लिए तो यहां पर एक और मैंने part short दिया और इसको execute करके देखते है जड़ी यहां पर execute कर रहा है तो यहां पर 12 डिस्पेल वड़ा है लेकिन यहां पर आई का वैड़ी जब 302 से गड़ी है continue होने के बाद यहां से इससे बाहर निकलने के बाद 20 और यहां printf इससे बाहर को क्या करते है ignore करने के बाद यह continue डाइक्टर यहां पर आया और i के value को increase करते है यह skip करता है यहां पर execution and declaration insert दर लो condition match होता है तो यह continue statement के बाद में तो मैं आफ़ा करता है कि वीडियो आपको साहज में आगया हो यह क्या होता है continuous treatment तो आज की वीडियों है मिलते है new topic साथ नहीं बगए तो यहीं है झाल झाल कुर्द नहीं